मुढ़ने से पहले ट्रक ड्राइवर ने अपना शिशा देखा और उसे रास्ता साफ लगा मगर ड्राइवर को ये नहीं पता चला कि बाइक वाला उसको ओवर टेक करने की कोशिश कर रहा था और ओवर टेक करते हुए वो ट्रक के ब्लाइड स्पॉर्ट में आ गया था अगर ब्लाइड स्पॉर्ट का इल्म होता तो ये हादसा ना होता और बाइक वाला सही सलामत होता मगर ये ब्लाइड स्पॉर्ट होता क्या है? ब्लाइंड स्पॉर्ट एक ऐसा एरिया होता है जो आगे या शीशों की मदद से पीछे देखते हुए ड्राइवर को नजर नहीं आता इन एरियास को मिस्करने की वजह से ऐसे एक्सिडेंट हो सकते हैं जिन में पता ही नहीं चलता कि दूसरी गाड़ी या बाइक कहां से आ गए ट्रक के ब्लाइड स्पॉर्ट यहां होते हैं ट्रक के शीशों की तादाद और डिजाइन के मताबिक इन ब्लाइड स्पॉर्ट का साइज छोटा या बड़ा हो सकता है लेकिन ट्रक के blind spot हमेशा गाड़ी के blind spot से ज्यादा बड़े होते हैं और ज्यादा खतरनाक भी Blind spots के मुतलिक चंद हदायात याद रखने से आप महफूज रह सकते हैं अगर आपको ट्रक का driver ट्रक के शीशे में नजर नहीं आ रहा तो driver को आप भी नहीं नजर आ रहे अगर आप ट्रक के पीछे हैं तो कुछ फासला काइम रखें ताके अचानक रुकने पर कोई हादसा ना हो overtake करते हुए कोशिश करें कि आप जल्दस जल्द blind spot से बाहर आ जाएं ताके driver आपको शीशे में देख सकें सिर्फ ट्रक और गाड़ियों के ही नहीं बल्के बाइक्स के भी blind spot होते हैं और वो यहां पाए जाते हैं हादसे या टकर से बचाओ के लिए अपने शीशों का इस्तमाल करें और सर मोड कर भी जाएजा लें खास तोर पर जब आप बाइक रोखने लगे दाएं या बाइं टर्न करने लगे लें चेंज करने लगे और ओवर टेक करने लगे हमारी कहानी अभी खतम नहीं हुए अब हम एक सोशल एक्सपेरिमेंट देखेंगे हमने तीन लोगों को चुना जो सालों से गाड़ी चलाते रहे हैं और उनको एक दुपहर के लिए टेंकर ट्रक ड्राइवर बनने का मौका दिया ये ट्रक है ये जहास क्या आप जानते हैं कि ट्रक ड्राइवर के क्या चैलेंजिस होते हैं? नहीं, क्या मतलब? जैसे मेरे और बाकिसब ड्राइवर के होते हैं जरा शीशे में चेक करें क्या आपको कोई नजर आ रहा है? नहीं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं और ट्रक के आगे? नहीं क्या आपके ख्याल में ट्रक चलाने के लिए आपका रास्ता साफ है? हाँ, क्लियर है शीशे तो मैंने सारे देखे थे लेकिन जब लग मैं बाहर ने निकला मुझे बाइक नजर नहीं आई मैंने तो ये सीखा है कि रोड पर ड्राइविंग करते पर मुझे ज्यादा के एफूर रहना चाहिए ट्रॉक ड्राइवर्स के लिए तो बहुत ज़्यादा कॉम्लिकेशन होती है मैं ही तो आंखे खुल गई आज लाइंट स्पोर्स को जहन पर रखे और सही सलामत घर पहुंचे इस तमाम एफट का मकसुद यही है और यही हमारा स्लोगन है गो होम सेफ हम यही चाहते हैं कि जब आप सफर पे निकलें आप खैर खरीयत से अपने घर पहुंचे नैशनल हाइवेज और मोटर वेट पलीज आपकी सहत और सलामती के लिए हमेशा कोशा है